अस्सलाम everyone, welcome to the lecture box. This is Gulzar Munawwar. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि bank al habib की मोबाइल और इंटरनेट बैंकिंग के लिए आप किस तरह रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किस तरह अपना यूज़र नेम और पासवर्ड सेट कर सकते हैं। बहुत सिंपल और इजी है। मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं बैकग्राउंड। तीन स्टेप्स होंगे। पहले स्टेप के अंदर आपकी रजिस्ट्रेशन होगी, सेकंड स्टेप में आप पासवर्ड सेट करेंगे और थर्ड स्टेप में आप अपनी इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर जो रजिस्ट्रेशन की है उसको आपने एक्टिवेट करवाना होगा थ्रू द कॉल सेंटर. तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। स्टार्टिंग द प्रोसीजर, आपको कुछ रिक्वायरमेंट्स बता दूं। पहली चीज़ तो ये कि आपके पास मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड हुई हो आपके एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर या जो भी मोबाइल आपके पास है। सेकेंडली ये कि अगर आप मोबाइल से रजिस्ट्रेशन नहीं कर रहे हैं तो आप क्रोम के ज़रिए कर सकते हो, गूगल के ज़रिए कर सकते हो या जो भी ब्राउज़र आपके पास है आप उसके थ्रू कर सकते हो। उसके लिए लिंक रिक्वायर्ड होगा। आप सिंपली उस ब्राउज़र पे अगर आप लिख भी लेते हैं al habib net banking registration तो आपके पास लिंक सामने आ जाएगा। फिर भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ। इसके अलावा आपका ईमेल एड्रेस लाजमी आपकी अकाउंट में अपडेट हुआ हुआ होना चाहिए, अदरवाइज़ आपकी मोबाइल एप्लीकेशन नहीं चलेगी या रजिस्ट्रेशन ही नहीं होगी। तो स्क्रीन आप जब उस ऐप को खोलेंगे या आप उस लिंक को खोलेंगे लैपटॉप पे तो आपके पास इस तरह की स्क्रीन अपीयर हो रही होगी। आपने सिंपली इसके अंदर जो रजिस्टर नाउ का ऑप्शन है यहाँ पे यहाँ पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके पास एक स्क्रीन अपीयर होगी। फर्स्ट स्क्रीन जो है वो आपके पास इस तरह की आ रही होगी। इसके अंदर एन आई सी आपने सेलेक्ट करना है, नेशनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, और यहाँ एन आई सी नंबर डालेंगे। फिर आपने यहाँ से अकाउंट नंबर सेलेक्ट करना है और फिर यहाँ पे आपने अपना अकाउंट नंबर टाइप करना है। उसके बाद अकाउंट नंबर में एक इशू आता है कि 16 डिजिट्स का नॉर्मली चेकबुक के ऊपर लिखा हुआ होता है जो कि आई बैन नंबर के बाद होता है। तो आपको यहाँ पर लिखना होता है 17 डिजिट यानी 17 डिजिट। तो जो सत्रहवां डिजिट है उसके लिए आपके चेकबुक पे बिल्कुल नीचे एक ब्लैक पट्टी जा रही होगी जिस पे ब्लैक कलर से कुछ नंबर्स लिखे हुए होंगे। उसमें आप उस स्टार्टिंग नंबर को ढूंढिए जो आपके चेकबुक के ऊपर अकाउंट नंबर के स्टार्ट में आ रहा है और उसको मैच करते जाइएगा तो आपके पास सत्रहवां जो नंबर आएगा नीचे की लाइन में एम आई सी आर लाइन के ऊपर, तो वो आपका सत्रहवां नंबर है अकाउंट नंबर का। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप अपने ब्रांच के कंसर्न स्टाफ से कांटेक्ट करके लास्ट नंबर आप निकलवा सकते हैं। तो अकाउंट नंबर सेवनटीन डिजिट्स का होना चाहिए। उसके बाद ईमेल एड्रेस आप यहाँ लिखेंगे जो आपने अपने अकाउंट में अपडेट करवाया है, और जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जो आपने अपने अकाउंट में अपडेट करवाया है वो आपने यहाँ पे टाइप करना है। इसके बाद अगले स्टेप में ये सारा स्टेप कंप्लीट होने के बाद हम यहाँ तक कर चुके हैं। डेट ऑफ बर्थ आपने लिखना है। डेट ऑफ बर्थ लिखने के बाद आपसे वो कैप्चा मांगेगा जो कि नॉर्मली गूगल पे मांगा जाता है। आपने सिंपल इसको यहाँ पर ऊपर कॉपी कर देना है। तो यहाँ ये जो स्टेप आपने अभी तक किए हैं इससे आपकी क्या होगी जनाब अली, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गई है। इसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके पास एसएमएस पे ओटीपी आ जाएगा। उस ओटीपी को आपने यहाँ पे लिखना है और सबमिट कर देना है। इनकेस अगर आपको रिसीव ना हो तो आप रीसेंड ओटीपी पे क्लिक कर सकते हैं, आप दोबारा ओटीपी रिसीव कर सकते हैं। तो नॉर्मली आ जाता है एक से दो मिनट के अंदर अंदर, तो आप उसको सबमिट करेंगे। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपसे वो कहेगा कि आप अपना एक यूज़र आईडी क्रिएट करें। अब यूज़र आईडी के अंदर प्रॉब्लम आता है कि लोग क्या क्रिएट करें। तो लेट्स से मेरा नाम गुलजार है, मेरे डेट ऑफ बर्थ जो है वो लेट्स से 94 की है या 95 की है, तो मैं अपना यूज़र आईडी रख सकता हूँ गुलजार 95, ठीक है। इसी तरह आप अपने मदर के नाम पे भी रख सकते हैं, फादर के नाम पे भी रख सकते हैं। तो जो आपको बेहतर लगे अपना यूज़र आईडी आप रखेंगे। अगर वो यूज़र आईडी किसी और ने यूज़ किया हुआ हो तो सिस्टम आपको बता देगा ऑलरेडी यूज़, तो आप उसको फिर चेंज करेंगे। यूज़र आईडी सिक्स कैरेक्टर्स से ऊपर होने चाहिए, सिक्स से कम नहीं होने चाहिए, यानी टोटल जो कैरेक्टर्स है वो सिक्स होने, सिक्स से अबव होने चाहिए। तो यूज़र आईडी आप क्रिएट इस तरह करेंगे, इसको आप सबमिट करेंगे। उसके बाद आपके पास इस तरह की स्क्रीन खुलेगी कि जनाब आपकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो गया है और आपका जो यूज़र नेम है वो क्रिएट हो गया। और आपका जो यूज़र आईडी आपने क्रिएट की होगी, जैसे मैंने गुलजार 94 आपको बताया है, तो वो आपको ईमेल के थ्रू भी इस तरह रिसीव हो रही होगी जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। ये हमने अभी पहला स्टेप कंप्लीट किया है, यानी हमने अपनी रजिस्ट्रेशन कर ली है। अभी हमें एक और स्टेप कंप्लीट करना होगा। देखिए यहाँ मैसेज पे लिखा हुआ भी है कि आपने कॉल सेंटर पे कॉल करना है। कॉल सेंटर पे अभी कॉल नहीं करना आपने, पहले आपको अपना पासवर्ड सेट करना है, देन उसके बाद आप कॉल सेंटर पे कॉल करेंगे। कॉल सेंटर पे कॉल करनी होती है कि भाई मैंने रजिस्ट्रेशन कर ली है, पासवर्ड सेट कर लिया है, आप इसको बैक एंड से एक्टिवेट कर लें। अभी रजिस्ट्रेशन हमने की है, अब हम बढ़ रहे हैं जनाब अली कि हम पासवर्ड कैसे सेट करेंगे। तो जनाब इसी ईमेल के बाद आपके पास एक और ईमेल भी रिसीव होगी जिस पे लिखा हुआ होगा OTP alert for user registration, कि जनाब हमने आपको एक ओटीपी अलग से भेजी है जो कि कुछ इस तरह की होगी। ओटीपी क्या होता है? वन टाइम पासवर्ड होता है, फर्स्ट टाइम लॉगिन पासवर्ड होता है। तो जनाब इस ओटीपी को हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे आपको ओटीपी नज़र आ रही है जो हमने रेड किया हुआ है, हम दिखा नहीं सकते। तो इस ओटीपी को यूज़ करते हुए हम फर्स्ट टाइम लॉगिन होंगे। अभी हमने कॉल सेंटर पे कॉल नहीं की है, हम कॉल सेंटर पे कॉल करेंगे कब? पासवर्ड को सेट करने के बाद। अब आप आएंगे अपने मेन स्क्रीन के ऊपर। अगर आप मोबाइल ऐप पे हैं तो लॉगिन स्क्रीन को खोलेंगे, जहां आप शुरू में आए थे, जहां पे रजिस्टर्ड नाउ पे आपने क्लिक किया था। उस स्क्रीन को खोलने के बाद आप यहाँ पे यूज़र नेम डालेंगे। यूज़र नेम क्या डालेंगे? वही जो आपने खुद बनाया, जैसे मैंने आपको बताया था गुलजार 94 या गुलजार 95, इस तरह आप अपने नाम के साथ अपनी डेट ऑफ बर्थ याद रहे, कोई भी ऐसा फिगर आप रख सकते हैं जिससे आपको ईजिली जो है वो रिमेंबर रहे। तो उसके बाद आपने पासवर्ड डालना है। पासवर्ड कौन सा होगा? पासवर्ड वही होगा जो आपने ओटीपी रिसीव की है ईमेल के थ्रू। आप जैसे ही ये पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे, आपके पास ये स्क्रीन अपीयर हो जाएगी। जब आप इसको लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपके पास ये स्क्रीन अपीयर होगी। इस स्क्रीन पे आपने जो यहाँ पे पासवर्ड लिखा है, जिसको हम ईमेल पे रिसीव होने वाला ओटीपी कहते हैं, वही पासवर्ड आप यहाँ पे भी लिखेंगे सेम।
जो पासवर्ड यहाँ लिखा है वही पासवर्ड आप बाद में इस स्क्रीन पे भी यहाँ लिखेंगे और फिर यहाँ आपने अपना नया पासवर्ड सेट करना है। नया पासवर्ड आपका होना चाहिए आठ से दस कैरेक्टर्स का, उसमें कैपिटल लेटर भी होने चाहिए, स्मॉल लेटर भी होने चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर्स भी हो सकते हैं, फुल स्टॉप, अंडरस्कोर, कोमा वगैरह वगैरह। ठीक है, तो कोशिश कीजिएगा कि अपने पासवर्ड को आप मुश्किल से मुश्किल रखें। जो पासवर्ड आप यहाँ लिख रहे हैं वही पासवर्ड आप यहाँ लिखेंगे, यानी सेम पासवर्ड जो है वो दोनों जगहों पे आप लिखेंगे। उसके बाद आप इसको सबमिट करेंगे। अगर आपने पासवर्ड सही सेट किया है तो वो सबमिट कर देगा, नहीं किया तो वो आपसे कहेगा कि दोबारा अपने पासवर्ड को आप रिफ्रेश करके दोबारा सेट करने की कोशिश करें। तो जब आपका पासवर्ड सेट हो जाए तो अब तक आपने कितने स्टेप्स कर लिए? पहले हमने रजिस्ट्रेशन किया, यानी अपने यूज़र आईडी को क्रिएट किया। सेकंड स्टेप यानी अभी हमने क्या किया, अपना पासवर्ड सेट कर लिया। थर्ड स्टेप अब क्या करना है, आपने सिंपली कॉल सेंटर पे कॉल करना है bank al habib के और उनसे ये कहना है कि भाई मैंने मोबाइल बैंकिंग या इंटरनेट बैंकिंग के लिए रजिस्ट्रेशन कर ली है, पासवर्ड वगैरह सेट कर लिया है, तो आप काइंडली जो है वो मेरी जो है वो इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल एप्लीकेशन मोबाइल बैंकिंग जो है वो एक्टिव कर लें। तो वो बैक एंड से आपसे चीज़ें पूछ के वेरिफिकेशन करके उसको बैक एंड से एक्टिव कर देंगे। एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है, आजकल ऑनलाइन फ्रॉड्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो कोई भी ऐसी कॉल अगर आपको मौसूल मौसूल होती है जिसमें आपसे आपके बैंक की मालूमात दी जा रही हो, ए टी एम कार्ड के हवाले से कुछ भी पूछा जा रहा हो, तो आप सबसे यही रिक्वेस्ट है, मशवरा है कि आप उनको बिल्कुल भी मुँह ना लगाएं, क्योंकि आजकल ऑनलाइन फ्रॉड्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। होपफुली ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद रही होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। LECTURE BOX एक ऐसा चैनल है जहां पर डिफरेंट टीचर्स डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। तो इस चैनल को आप अपने दोस्तों में, अतीज़ों में ज़रूर शेयर कीजिएगा और इसको सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। होपफुली मिलते हैं अगले किसी अच्छे वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।